Hello friends, welcome to Chawla Mantra YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में करेंगे 100 क्वेश्चन, जिसमें 50 क्वेश्चन एच पी जी के रहेंगे और 50 क्वेश्चन हिंदी ग्रामर के रहेंगे। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, जो चैनल पे नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन।
तो, तो फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से हिमाचल प्रदेश में किसकी खेती नहीं होती है? ऑप्शन है कपास, बी ऑप्शन मक्का, C option mushroom, D option धान। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कपास। अगला क्वेश्चन है, सुप्रसिद्ध राजा संसार चंद जो पहाड़ी क्षेत्र में विशाल हिंदू साम्राज्य की स्थापना करना चाहता था, वह कहाँ का शासक था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कांगड़ा का। अगला क्वेश्चन है, पराशर कौन थे? ऑप्शन है ऋषि थे, वैज्ञानिक थे, राजा थे, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ऋषि, पराशर एक ऋषि थे। अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर यशवंत सिंह परमार का जन्म कहाँ पर हुआ? तो कहाँ पर हुआ था? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बागथन में। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में प्रसिद्ध उपन्यासकार यशपाल सिंह किस जिले से संबंधित थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हमीरपुर से। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल में त्रिलोकपुर नामक स्थान पर बाला सुंदरी का मेला कब लगाया जाता है? तो कब लगाया जाता है? इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सही हो जाएगा, माघ मास में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बूढ़ी दिवाली नामक मेला हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर लगता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बूढ़ी दिवाली मेला हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर लगता है? ऑप्शन है रिवालसर, बिलासपुर, मंडी, निरमंड। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी निरमंड में, ठीक है। और निरमंड जो है वो किस जिले में है? तो ये रहेगा डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में। कई बार जिला पूछा जाएगा बूढ़ी दिवाली किस जिले में मनाई जाती है, तो कुल्लू हो जाएगा, जगह पूछी जाएगी तो निरमंड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, केवल युवा पुरुषों द्वारा आयोजित किन्नौर में होने वाला कौन सा त्यौहार है? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही एग्जाम में पूछा गया है। तो कौन सा है? और ऑप्शन ए सही हो जाएगा, तोशिम। अगला क्वेश्चन है, किस प्राचीन राज्य में मकारसा शब्द का इस्तेमाल भी किया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कुल्लू। अगला क्वेश्चन है, पहाड़ी नाटी की माला के अगुआ को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? ऑप्शन डी सही हो जाएगा, गान। अगला क्वेश्चन है, किन्नौर के शुभ अवसरों पर किए जाने वाला सामूहिक नृत्य क्या है? तो क्या है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पुलाशेन। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश का ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट क्या है? इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी सही हो जाएगा, पर्यावरण शिक्षा का प्रसार। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के फ्रंटियर गांधी के रूप में कौन जाना जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कौन जाना जाता है? भुजूराम, ठीक है, भजूराम। अगला क्वेश्चन है, सिसु जल विद्युत परियोजना किस नदी पर है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो किस नदी पे है? चिनाब, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शिमला में बेगार प्रथा के विरुद्ध आंदोलन किस व्यक्ति ने छेड़ा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सैमुअल स्टोक्स ने। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी 23 मई 1921 में पहली बार शिमला आए और कहाँ ठहरे थे? क्वेश्चन ऐसे भी आता है कि महात्मा गांधी शिमला पहली बार कब आए थे? तो तब हो जाएगा 2021 में। और जब पहली बार आए थे तो ठहरे कहाँ पे थे? तो कहाँ पे ठहरे थे? ए ऑप्शन सही हो जाएगा, शांति कुटीर में। अगला क्वेश्चन है, उजगजामा किस जिले का पारंपरिक लोक नृत्य है? तो किसका है? ए ऑप्शन सही हो जाएगा, कुल्लू का। अगला क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सिब्बा राज्य का जन्म किस रियासत से अलग होकर हुआ था अथवा सिब्बा राज्य किसकी प्रशाखा थी? तो किसकी थी? ये हो जाएगा ऑप्शन सी, गुलेर की। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या कांगड़ा जिला में स्थित नहीं है? तो ऑप्शन देने पड़ेंगे। ऑप्शन ए शहीद स्मारक, ये कांगड़ा में है। ब्रजेश्वर मंदिर, ये भी कांगड़ा में है। चामुंडा स्मारक, ये भी कांगड़ा है। और पंचपुला, ये कांगड़ा में नहीं है। ये पंचपुला जो है ये कहाँ पे है? ये डिस्ट्रिक्ट चंबा में है। अगला क्वेश्चन है, जिस मुगल सेना ने 1620 ईस्वी में कांगड़ा जिले को अपने अधीन किया था उसका कमांडर कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नवाब अली खान। अगला क्वेश्चन है, very very important question, Guru Ghantal क्या है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रसिद्ध भिक्षु आश्रम। अगला क्वेश्चन है, very very important question, Bhootnath मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो कहाँ पर है? ऑप्शन डी सही हो जाएगा, मंडी। बैजनाथ डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है, कांगड़ा तो कांगड़ा में है और बुनतर भी ये कुल्लू में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, की क्या है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जिन्होंने पहले एग्जाम दिए होंगे उनको पता है कि कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, जो बार बार रिपीट होते रहते हैं हर एग्जाम में। तो की क्या है एक? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, बौद्ध भिक्षु आश्रम। क्वेश्चन है, हडिम्बा मंदिर कहाँ पर स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो कहाँ पे है? डिस्ट्रिक्ट कुल्लू और जगह है मनाली में। अगला क्वेश्चन है, कुल्लू जिले के किस स्थान पर मनु मंदिर स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो कहाँ पे है? ऑप्शन बी सही हो जाएगा, मनाली में। अगला क्वेश्चन है, लाहौल स्पीति के मुरिकला देवी मंदिर किस मूर्ति कला का नमूना है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो किसका है? ऑप्शन बी सही हो जाएगा, धातु कला। और कई बार क्वेश्चन ऐसे घुमा के आता है कि जो मुरिकला देवी का मंदिर है वह किस डिस्ट्रिक्ट में है, तो याद रखना है कुल्लू लाहौल लाहौल स्पीति में है। और नमूना किसका है? मूर्ति कला का नमूना, तो ये हो जाएगा धातु कला का। अगला क्वेश्चन है, शिमला में गेटी थिएटर का निर्माण कब हुआ? इसका सही आंसर ऑप्शन बी से हो जाएगा 1887 में, अठारह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संजय विद्युत परियोजना किस ज़िले में है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो किसमें है? ऑप्शन ए सही हो जाएगा, किन्नौर में। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश राज्य विद्युत बोर्ड की स्थापना किस वर्ष में की गई? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1971 1971 में। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश की किस नदी में सर्वाधिक विद्युत उत्पादन क्षमता है? तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, सतलुज। अगला क्वेश्चन है very very important question Rongtong जल विद्युत परियोजना कहाँ पर स्थित है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए लाहौल स्पीति में। अगला क्वेश्चन है, कालका शिमला रेल मार्ग पर कितनी सुरंगें बनी हैं? तो कितनी सुरंगें बनी हैं? ऑप्शन डी सही हो जाएगा 103 याद रखना है, ठीक है 103 अगला क्वेश्चन है, मंडी का विक्टोरिया ब्रिज किस वर्ष बनाया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो किस वर्ष बनाया गया? 1877 1887 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहाँ पर अंगोरा खरगोश प्रजनन केंद्र है? ए ऑप्शन है ज्योरी डिस्ट्रिक्ट शिमला में, बी ऑप्शन है नगवाई मंडी में, ऑप्शन है ताल हमीरपुर में, डी ऑप्शन है कमांड मंडी में। तो फ्रेंड्स इसका ऑप्शन मैं नहीं बताने वाली कि कौन सा सही है है चारों में से कोई एक। इसका आंसर आपको इस कमेंट बॉक्स में बताना है कि जो आपकी अंगोरा खरजो खरगोश प्रजनन केंद्र है वो किस डिस्ट्रिक्ट में है और कहाँ पर है, ठीक है।
पवन का संधि विच्छेद है तो क्या है इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी प जमा अन। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प जमा अन संधि विच्छेद होता है पवन का। सही वर्तनी छांटिए, तो सही वर्तनी ज्योत्सना छांटना है तो इसमें सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ज्योत्सना ऐसे लिखा जाता है ना स पूरा होता है ना त पूरा होता है, त स दोनों आधे आधे होते हैं। अगला क्वेश्चन है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, महेंद्र का संधि विच्छेद क्या है? इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी महाजमा इंदर, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर, ऊ ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? सही आंसर हो जाएगा ओष्ठ, ऊ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, इंद्र शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? तो इसका सही आंसर अब रहेगा ऑप्शन सी इंद्रानी। कई कर देते हैं ऑप्शन डी इंद्राणी, इंद्राणी नहीं होता है, इंद्रानी होता है, ठीक है, नी होता है लास्ट में, याद रखना है। कभी भी इंद्र का आएगा स्त्रीलिंग तो इंद्रानी हो जाएगा, नी याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सिक्स, दाता शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो इसका सही आंसर रहेगा दात्री, ऑप्शन डी हो जाएगा, त्रि हो जाएगा, दाता का दात्री। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सेवन, नेता शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए सही हो जाएगा नेत्री।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, अध्यापक शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए, अध्यापिका। अगला क्वेश्चन है question number nine, very very important question, Surya का स्त्रीलिंग रूप क्या है? तो इसका सही आंसर रहेगा सूर्य का स्त्रीलिंग रूप है सूर्या। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, उत्पत्ति की दृष्टि से शब्दों के कितने भेद हैं? तो कितने भेद हैं? चार भेद हैं, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, कवि का स्त्रीलिंग रूप क्या है? तो कवि का स्त्रीलिंग रूप है कवित्री। कई बार आत, इसमें भी आता है कि कवित्री कैसे लिखा जाता है, तो क ब यित्री होता है, ना कि कवित्री। कई कवित्री कर देते हैं या बड़ छोटी की मात्रा लगा देते हैं, पर ऐसा नहीं होता। आपको क ब पूरा लिखना है और य को छोटी की मात्रा, त्र को बड़ी की मात्रा, ठीक है, ऐसे लिखना है कवित्री। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, पाप पुण्य कौन सा समास है? तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी द्वंद्व। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा चार प्रकार के, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, बीणा पानी कौन सा समास है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बहुव्रीहि समास। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन फिफ्टीन, सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी छह प्रकार के। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सोलह, देशभक्ति कौन सा समास है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कर्मधारय। इसकी ट्रिक है एक फ्रेंड्स है जो, ठीक है, है जो जिसमें भी लगेगा वो देशभक्ति होगा, और दूसरा है के समान। यहाँ पे पूरा बताऊंगी कैसे ये ट्रिक लगती है। अब यहाँ पे आया देशभक्ति, तो किसके लिए होती है भक्ति? देश के लिए। तो देश के लिए भी, के लिए है जो समान। जैसे नव युवक हम बोलते हैं तो नव युवक का क्या बनता है समास? नव है जो युवक, तो है जो, ये आ गया है जो, तो वो भी कौन सा समास होगा? कर्मधारय। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। तो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी आपके सामने आ गया। यहाँ पे नवयुवक कौन सा समास है? तो अभी बताया कौन सा है? कर्मधारय, क्योंकि यहाँ पे है है जो, ये याद कर लेना है आपको, है जो के समान के लिए, जिसमें जिस भी शब्द में ये लग जाएगा तो वो आपका कर्मधारय समास हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, नीलकंठ कौन सा समास है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बहुव्रीहि। बहुव्रीहि समास किसे कहा जाता है? जो किसी तीसरा अर्थ निकाले। तो नीलकंठ किसको बोला जाता है? शिव को बोला जाता है, ठीक है। तो नीलकंठ कौन है? शिव है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा बहुव्रीहि, जो तीसरा अर्थ देता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है प्रतिदिन। प्रतिदिन कौन सा समास है? ये रहेगा अव्ययी भाव। अब यहाँ पे भी एक ट्रिक बनती है अव्ययी अव्ययी भाव की, प्रति भर यथा यावत। जिस सेंटेंस में भी फ़र्स्ट में प्रत, जैसे प्रतिदिन आ गया तो ये कौन सा समास है? अव्ययी भाव। जैसे आ जाता है यथाशक्ति, तो यथा मैंने अभी बताया जैसे आपको कि ये किसमें है? अव्ययी भाव में, ठीक है। ऐसे ऐसे करके अनु आ भी इसमें आता है, अनुआ। जैसे आ जन्म आता है तो आ, आ किसमें आया? बहु अव्ययी भाव में, आ भी इसमें आता है, ठीक है, अव्ययी भाव में। किसी दिन मैं इसकी वीडियो बना दूंगी डीप से कि ट्रिक कैसे बनती है इनकी, ठीक है। तो आपको चैनल सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, गोल विशेषण क्या है? तो गोल विशेषण क्या है? गुण बता रहा है, तो ये गुणवाचक विशेषण हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, नाक कौन सा लिंग है? तो कौन सा लिंग है? ये हो जाएगा ऑप्शन बी, स्त्रीलिंग। मैक्सिमम लोग कर देते हैं पुल्लिंग, ठीक है। तो हम ऐसे नहीं बोलते हैं कभी भी फ्रेंड्स आपको ये लिंग बदलों में आएगा कि इसको ये कौन सा लिंग है, यानी स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, तो इसमें आपको क्या करना है, विशेषण लगा देना है। विशेषण कैसे लगाना है? जैसे हम बोलते हैं मेरे नाक में बड़ी खारिश हो रही, तो हो रही बोलते हैं हम, नाक कैसे बोलते हैं? रहा, हो रहा है, ठीक है। ऐसे नहीं बोलते हमारे नाक में बड़ा बड़ी खारिश हो रहा है, हम बोलते हैं हमारे नाक में बड़ी खारिश हो रही है, तो रही विशेषण रहा, तो ये हो जाएगा स्त्रीलिंग। ऐसे आपको कोई भी लिंग बदले, लिंग में आएगा पुल्लिंग या स्त्रीलिंग, तो आपको विशेषण लगा देना है, ठीक है। जैसे हम बोलते हैं बस, तो बस में मैक्सिमम लोग बोलेंगे बस तो पुल्लिंग होगी, पर हम क्या बोलते हैं बस आ रही है, तो वो हो जाएगी स्त्रीलिंग। तो ऐसे आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी टू, कोई विशेषण है, तो कोई कौन सा विशेषण है? कोई कौन आया, सार्वनामिक विशेषण है। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, समास कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन सी सही हो जाएगा, छह प्रकार के। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, मैं कौन सा पुरुष है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उत्तम पुरुष, ठीक है, उत्तम पुरुष। और मध्य में आते हैं तू तुम, ठीक है, याद रखना है। और अगला क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव, आप कौन सा सर्वनाम है? तो आप कौन सा सर्वनाम है? निश्चयवाचक है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स, ख्याल कौन सा शब्द है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका सही आंसर हो जाएगा विदेशज। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन, तेंदुआ कौन सा शब्द है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए देशज। फिर आया नाक कौन सा शब्द है? तो फ्रेंड्स एक होता है जो तीन प्रकार के यौगिक, रूढ़ और योग रूढ़। जो योग रूढ़ होते हैं वो फ्रेंड्स तीसरा अर्थ देते हैं, और जो रूढ़ होते हैं उनको तोड़ा नहीं जा सकता। जैसे नाक हो गया, नाक को तोड़ देंगे तो का का कोई अंत शब्द नहीं बना। जब नाक हो गया, कमल हो गया, और यौगिक जो दो शब्दों को जोड़ के बनाया होगा, जैसे रसोई घर, ठीक है, रसोई घर दो शब्द से मिलके एक शब्द बना है, तो नाक कौन सा शब्द हुआ? रूढ़। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन, ईमानदारी कौन सी संज्ञा है? तो ईमानदारी क्या दर्शाती है? भाववाचक संज्ञा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी, लंबोदर कौन सा शब्द है? तो ये कौन सा रहेगा? योग रूढ़, ठीक है, मैंने अभी बताया जो तीसरा अर्थ देता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन थर्टी वन, सोना कौन सा संज्ञा है? तो इसका सही आंसर रहेगा द्रव्यवाचक।
अगला क्वेश्चन देखते हैं थर्टी टू, पुस्तक कौन सा शब्द है? तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा तत्सम। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन थर्टी थ्री, आ कौन सा शब्द है? तो ये है तद्भव। अगला क्वेश्चन थर्टी फोर, टेबल कौन सा शब्द है? इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी विदेश। फ्रेंड्स ये आपको क्वेश्चन लिख लेने हैं, अगर इनके पीडीएफ चाहिए होगी तो टेलीग्राम, मैंने इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है, तो वो ज्वाइन करके वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन थर्टी फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा अर्ध विराम है? तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी अर्ध विराम। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, तवर्ग का उच्चारण स्थान क्या है? तो जब हम तवर्ग बोलते हैं तो त बोलते हैं तो हमारी जो जीभ है वो दंत दांत से टच होती है, तो ये दंत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, पवर्ग का उच्चारण स्थान क्या है? पवर्ग का रहेगा ओष्ठ, ठीक है। जब जैसे हम प वर्ग बोल रहे हैं तो हमारे दोनों ओष्ठ जो है आपस में टच हो रहे हैं, मतलब इसकी जो मूवमेंट है वो ओष्ठ से हो रही है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन थर्टी एट, इनमें से योजिक चिन्ह कौन सा है? तो योजिक चिन्ह हो जाएगा ऑप्शन बी सही हो जाएगा, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, इनमें से कौन सा शब्द समूहवाचक संज्ञा है? तो समूह क्या है? सभा। जब हिंदी भाषा का जन्म हुआ तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी उपप्रश्न में। अगला क्वेश्चन फोर्टी वन, पवित्र में प्रयुक्त हो प्रयुक्त संधि का नाम है, तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी अयादि संधि। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, स्पर्श व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी ट्वेंटी फाइव। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, पुरोहित में उपसर्ग है। तो उपसर्ग हमेशा आपका उपसर्ग और प्रत्यय में से भी क्वेश्चन आते हैं। उपसर्ग आपका शब्द के स्टार्टिंग में आता है और प्रत्यय आपका शब्द के लास्ट में आता है, ठीक है। तो पुरोहित का उपसर्ग हो जाएगा ऑप्शन डी पुरोहित। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, इनमें से कौन सा भाववाचक संज्ञा है? इसका सही आंसर हो जाएगा बचपन। अगला क्वेश्चन फोर्टी फाइव, निम्न में से अल्प प्राण वर्ण वर्ण कौन से हैं? पहला, तीसरा और पांचवा। तो क, इस क, क हो जाएगा और ग हो जाएगा ये अल्प प्राण, और जो आपका ख बचता है वो आपका आता है महाप्राण में। दूसरा वर्ण का चौथा और जो दूसरा और चौथा जो शब्द आते हैं उसको हम बोलते हैं महाप्राण, और पहला तीसरा पांचवा आपके आते हैं अल्प प्राण में। इसके ऊपर मैं एक डीप से वीडियो बना दूंगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन फोर्टी सिक्स, हिंदी वर्णमाला में योगवाह वर्णन होते हैं, तो कितने होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, अ और अंग, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, निम्न में से कौन सा घोष वर्णन है? तो घोष में को, कौन सा है? म है। घोष में वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा जो शब्द आता है वो घोष में आता है। और घोष में आपके और कौन से आते हैं? दो अंतस्थ स्वर होते हैं, कौन से? य र ल ब, तो ये भी आपके घोष में आते हैं, ठीक है। फिलहाल हम आप इतना याद रखिए, निम्न में से कौन सा घोष वर्णन है, तो कौन सा है? म है।
अगला question question number forty eight, अघोष वर्ण कौन से होते हैं? तो मैंने बताया आपको पहला और दूसरा अघोष वर्णन होते हैं वर्णमाला का, पहले जो शब्द होते हैं, ठीक है, हर लाइन का। तो स इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। महात्मा कौन है, कौन सा समास है? तो मैंने स्टार्टिंग में बताया है जो के समान, महान है जो, तो है जो लग रहा है तो इसका कौन सा हो जाएगा, कर्मधारय समास। अगला क्वेश्चन है very very important question fifty, अथ का विलोम शब्द, तो इसका हो जाएगा इति, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। फिफ्टी वन, गमन का विलोम शब्द है, तो क्या है गमन का? ऑप्शन डी आगमन। अगला क्वेश्चन है फिफ्टी टू, अग्नि का विलोम शब्द क्या है? अंबर। अगला question question number fifty three, Shri Ganesh का विलोम शब्द है, तो इसका very very important question option B सही हो जाएगा, इति श्री। अगला क्वेश्चन फोर फिफ्टी फोर, जो सब कुछ जानता हो तो कौन होता है? वो सर्वज्ञ होता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला question question number fifty five, जंगल में लगने वाली आग को क्या कहते हैं? दावानल कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स, ज्येष्ठ का विलोम शब्द है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो इसका सही हो जाएगा कनिष्ठ। अगला क्वेश्चन फिफ्टी सेवन, जो कहा ना जा सके तो उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए अकथनीय। फिफ्टी एट, पर्यावरण का सही सही विषेध है, तो क्या है? ऑप्शन डी सही हो जाएगा, परिजमा आवरण, ठीक है। अगला क्वेश्चन फिफ्टी नाइन, अनुनासिक का संबंध होता है, तो किससे होता है? अनुनासिक का संबंध नाक और मुंह दोनों से होता है। और अगला क्वेश्चन है, नवरात्र में कौन सा समास है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा द्विगु समास। द्विगु समास में फ्रेंड्स जो भी आपकी संख्या आती है, संख्या यानी कि चतुर्भुज, ये भी आपका द्विगु समास है। तो नव नवरात्र में न नब आ गया, नौ आ गया, तो ये हो जाएगा द्विगु समास। अगला क्वेश्चन, उल्लास का संधि विच्छेद, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो इसका सही आंसर हो जाएगा उत जमा लासी। मैक्सिमम बार ये टेस्ट में पूछा गया है। चलिए फ्रेंड्स वीडियो करते हैं यहीं पे खत्म और जल्दी मिलेंगे नई और नेक्स्ट वीडियो के साथ। इसी वीडियो के साथ जय हिंद, जय भारत।